MCC के फर्स्ट राउंड की अगर रिजल्ट की बात करें तो 2023 से जो कंपैरिजन कर रहे हैं हम 2024 का, वो बहुत ही ज़्यादा उसमें आपको रैंक वाइज डिफरेंसेस देखने के लिए मिलेगा। बहुत सारे लोगों का सोचना था कि लास्ट ईयर के रैंक से उनका कुछ रैंक ऊपर है, यानी कि उनको आसानी से वो ब्रांच की सीट मिल जाएगी। उन्होंने जो प्रोडिक्शन किया था वो बिल्कुल ही गलत रहा। और जो सीट्स की मैं कंपैरिजन अगर देखूँ तो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव शिफ्ट, नेगेटिव शिफ्ट देखने के लिए मिली है। चलो बात करते हैं कि 2023 में और 2024 में जो रैंक रहा उसमें डिफरेंसेस क्या रहा और आगे क्या होगा अब सेकंड राउंड में। MD anaesthesia last year close हुआ था आपका 20,806 में, नाउ आपका गया है वो 19,138 में। डर्माटोलॉजी के अगर मैं बात करूं 2023 में 3,770 पे गया था, इस बार 2,639 पे क्लोज हुआ है। इमरजेंसी मेडिसिन लास्ट ईयर 9,858 पे गया था, इस बार आपको 12,450 देखने के लिए मिला है, यानी कि यहाँ पर आपको पॉजिटिव मिला है। अगर आपको जनरल मेडिसिन देखना है तो लास्ट ईयर 4,252 पे क्लोज हुआ था, इस साल 3,803 पे क्लोज हुआ है। और ऑप्शन गायनी 8,698 पे था, अब आपका 2024 में 971 पे क्लोज हुआ है। पीडिया की बात करते हैं, लास्ट ईयर 7,201 पे क्लोज हुआ था और इस बार आपका 5,907 पे क्लोज हुआ है। पैथो में तो आपको भी बहुत ज्यादा नेगेटिव शिफ्ट देखने के लिए मिली है। लास्ट ईयर 37,717 पे था, इस साल आपका 33,980 पे, यानी कि पैथो में भी आपको पॉजिटिव नहीं मिला। बात करते हैं साइकेट्री ब्रांच की, साइकेट्रिक में भी आपको बहुत ज्यादा डिफरेंसेस देखने के लिए मिला है। लास्ट ईयर 15,782 पे क्लोज हुआ था, इस बार आपका 7,823 पे क्लोज हुआ है। रेडियो डायग्नोसिस लास्ट ईयर 1,872 पे क्लोज हुआ था, इस साल आपका 2,125 पे क्लोज हुआ है, यानी कि आपका रेडियो में थोड़ा सा पॉजिटिव रहा है। रीजन एक की सीट से जो बढ़ी है ये भी एक रीजन रहा है। रेडियो ऑन्कोलॉजी की बात करते हैं, लास्ट ईयर 19,598 रहा था, इस साल आपका 18,521 रहा है, यहाँ भी आपको पॉजिटिव मिला है। चेस्ट एंड रेस्पिरेटरी की बात करते हैं, लास्ट ईयर 9,736 था, इस बार 9,438 रहा है। ईएनटी की मैं बात करूं 16,515 था 2023 में, इस बार आपको 5,351 मिला है। जनरल सर्जरी लास्ट ईयर 11,033 पे क्लोज हुआ था, इस बार 10,979 पे क्लोज हुआ है। ऑप्थेल्मोलॉजी, अगर आप ऑप्थेल्मोलॉजी करना चाहते थे लास्ट ईयर 16,738 पे क्लोज हुआ, इस साल आपका 15,076 पे क्लोज हुआ है। ऑर्थोपेडिक्स यानी कि अगर आप एमएस ऑर्थो के लिए तैयारी में थे, इस बार 10,188 पे क्लोज हुआ है, लास्ट ईयर 11,864 पे क्लोज हुआ था, यानी कि आपको राउंड वन में कहीं पॉजिटिव और मैक्सिमम नेगेटिव देखने के लिए मिला है। जहां पॉजिटिव मिला है रीजन एक ये भी है कि उस ब्रांच की डिमांड कम हो गई है और उसकी सीट्स भी बढ़ गई हैं। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की मैं बात करूंगी, अभी हम ओपन की बात कर रहे थे, ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं। लास्ट ईयर आपका अनेस्थीसिया 23,703 पे क्लोज हुआ था, इस साल आपका 29,101 पे क्लोज हुआ है। डर्मेटोलॉजी की अगर हम बात करते हैं तो 5,686 पे लास्ट ईयर कट ऑफ था, इस बार आपका पॉजिटिव देखने के लिए मिला है। ईडब्ल्यूएस में 5956 पे गया है। 2023 में आपका जो इमरजेंसी ब्रांच 15,914 पे क्लोज हुआ था, इस बार 16,839 पे क्लोज हुआ है, यानी कि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आपको पॉजिटिव शिफ्ट देखने के लिए मिला है। जनरल मेडिसिन 6,221 पे क्लोज हुआ था और नाउ 6,194 पे क्लोज हुआ है। ऑप्शन गायनी लास्ट ईयर 12,873 पे क्लोज हुआ है, नाउ 15,034 पे क्लोज हुआ है, यानी कि यहाँ पर भारी पॉजिटिव आपको देखने के लिए मिला है। आपका पीडीए ब्रांच लास्ट ईयर 9,266 पे क्लोज हुआ था, इस बार आपका 11,412 पे क्लोज हुआ है, क्योंकि सीट्स में भी इंप्रूवमेंट काफ़ी हो गया था इस बार। पैथोलॉजी की अगर मैं बात करती हूँ, लास्ट ईयर 59,345 पे क्लोज हुआ था, इस बार आपको यहाँ पर नेगेटिव शिफ्ट देखने के लिए मिला है, 54,228 पे क्लोज हुआ है। लास्ट ईयर आपका साइकेट्रिक ब्रांच 26,225 पे क्लोज हुई थी, इस बार आपके 28,252 पे क्लोज हुआ है। रेडियो डायग्नोसिस में आपको काफ़ी नेगेटिव शिफ्ट देखने के लिए मिला है, लास्ट ईयर 4,096 पे क्लोज हुआ था, इस बार आपका 3,972 पे क्लोज हुआ है। रेडियो ऑन्कोलॉजी आपकी अगर रेडियोथेरेपी की मैं बात करूं, लास्ट ईयर 27,751 पे क्लोज हुआ, इस बार आपका 29,915 पे क्लोज हुआ है। चेस्ट एंड रेस्पिरेटरी की बात करते हैं, लास्ट ईयर 12,458 पे क्लोज हुआ है, इस बार आपका 15,692 पे क्लोज हुआ है। ईएनटी की बात करते हैं, लास्ट ईयर 26,297 पे क्लोज हुआ है, इस बार आपका 27,302 पे क्लोज हुआ है। जनरल सर्जरी की बात करते हैं, लास्ट ईयर 22,537 पे क्लोज हुआ है, इस बार आपका 23,272 पे क्लोज हुआ है। अगर मैं बात करती हूँ ऑर्थोपेडिक की, लास्ट ईयर इसमें भी आपको काफ़ी नेगेटिव शिफ्ट देखने के लिए मिला है। लास्ट ईयर 13,494 पे क्लोज हुआ था, इस बार आपका 16,505 पे क्लोज हुआ है। सीटें बढ़ने का कहीं ना कहीं तो बेनिफिट मिला है, कहीं किसी ब्रांच में कट ऑफ कम देखने के लिए मिला है और किसी ब्रांच में कट ऑफ आपको ज़्यादा देखने के लिए मिला है। लास्ट ईयर आपको जो ब्रांच थी डर्माटोलॉजी 4944 पे क्लोज हुआ है, इस बार आपको 5540 पे क्लोज हुआ है। लास्ट ईयर की बात करते हैं, इमरजेंसी मेडिसिन 12,308 पे क्लोज हुआ है, इस बार आपको 14,001 पे क्लोज हुआ है। जनरल मेडिसिन 5842 पे गया था, इस बार आपका 6428 पे क्लोज हुआ है। ऑप्शन गायनी 13,205 पे क्लोज हुआ था, इस बार आपका 13,805 पे क्लोज हुआ है। पीडीए की बात करते हैं, लास्ट ईयर 8,537 पे क्लोज हुआ था, इस बार 11,080 पे क्लोज हुआ है। आपका पैथो की बात करती हूँ तो 49,461 पे क्लोज हुआ था, इस बार आपको 44,988 देखने के लिए मिला है। यानी कि पैथो में अगर देखते हैं जनरल हो या ईडब्ल्यूएस है या आपके ओबीसी है, यानी कि कट ऑफ ज़्यादा हाई गया है। पैथो काफ़ी डिमांड में रही है। साइकेट्री की बात करते हैं, लास्ट ईयर 21,551 था, इस बार आपका 23,862 पे गया है। रेडियो डायग्नोसिस की बात करते हैं, लास्ट ईयर 3,667 पे क्लोज हुआ था, इस बार आपका 4,333 पे क्लोज हुआ है। लास्ट ईयर रेडियोथेरेपी की बात करते हैं ऑन्कोलॉजी की, तो लास्ट ईयर 26,492 पे क्लोज हुआ, इस बार 25,074 पे गया है, यानी कि रेडियो ऑन्कोलॉजी की काफ़ी भारी डिमांड है।
M D T V and chest की बात करती हूँ, लास्ट ईयर 10,703 पे क्लोज हुआ था, इस बार 13,176 पे क्लोज हुआ है। ओबीसी में ईएनटी की बात करते हैं, 2023 में 22,002 पे गया था और इस बार आपका 21,157 पे गया है। जनरल सर्जरी लास्ट ईयर 15,433 पे क्लोज हुआ, इस बार 15,140 पे क्लोज हुआ है। ऑप्थेल्मोलॉजी की बात करती हूँ, लास्ट ईयर 21,807 पे क्लोज हुआ है, इस बार 22,073 पे क्लोज हुआ है। एम एस ऑर्थोपेडिक की बात करते हैं, लास्ट ईयर 11,945 पे गया था, इस बार 13,893 पे गया है। एससी कैटेगरी के बारे में बात करते हैं, एससी में एनेस्थीसिया लास्ट ईयर 41,647 था, इस बार 41,004 पे क्लोज हुआ है। डर्मा की बात करते हैं, लास्ट ईयर 12,959 है, इस बार 10,950 पे क्लोज हुआ है, यानी कि एससी में काफी नेगेटिव देखने के लिए मिला है। इमरजेंसी मेडिसिन लास्ट ईयर 23,677 था, इस बार 27,687 है। जनरल मेडिसिन एससी में 20,981 था, इस बार 18,000 पे क्लोज हुआ है। ऑप्शन गायनी लास्ट ईयर 29,069 था, इस बार 28,189 है। पीडिया की बात करते हैं, अगर पीडिया की मैं बात करूं, एससी में 22,603 था लास्ट ईयर, इस बार आपका 21,729 रहा है। पैथोलॉजी की बात करते हैं, लास्ट ईयर 61,539 था, इस बार 67,847 गया है, यानी कि यहाँ पर आपको पॉजिटिव देखने के लिए मिला है। साइकेट्री की ब्रांच की बात करती हूँ, लास्ट ईयर 39,629 था, इस बार 40,239 रहा है। रेडियोथेरेपी की बात करती हूँ, ऑन्कोलॉजी की, लास्ट ईयर 45,769 था, इस बार 41,338 रहा, यानी कि ऑन्कोलॉजी की काफी डिमांड है। जैसे जैसे कैंसर के पेशेंट बढ़ रहे हैं, यानी कि ऑन्कोलॉजी की डिमांड की भी बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट हो गई है। टीबी एंड चेस्ट की बात करती हूँ, लास्ट ईयर 25,403 था, इस बार 32,745 रहा है। ईएनटी की अगर हम बात करते हैं, लास्ट ईयर 38,200 पे गया है, इस बार 39,857 पे क्लोज हुआ है। जनरल सर्जरी की मैं बात करती हूँ, लास्ट ईयर 30,216 था, इस बार 32,764 पे क्लोज हुआ है। ऑप्थेल्मोलॉजी की मैं बात करती हूँ, लास्ट ईयर 36,053 पे क्लोज हुआ था, इस बार 37,511 पे रहा है। ऑर्थोपेडिक्स के लिए लास्ट ईयर 28,965 था, इस बार 32,117 पे क्लोज हुआ है। ये मैंने कुछ कैटेगरी वाइज आपको बताने की कोशिश की थी, जिसके कारण आपका सेकंड राउंड का जो कट ऑफ है एक आइडिया हो जाएगा। इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।